हेलो गाइस, हम लोग आज करने वाले एक फाइव मिनट्स makeup look और इसके लिए मैंने पहले से अपना स्किन प्रेप करके रखा था। आज मैं यूज़ करूँगी एक टिंटेड मॉइस्चराइज़र जो मेरे फेस को एक बहुत अच्छा सा नेचुरल ग्लो देगा। अगर आपके पास टिंटेड मॉइस्चराइज़र नहीं है तो आप अपने फाउंडेशन के साथ आपका रेगुलर मॉइस्चराइज़र मिक्स करके एक टिंटेड मॉइस्चराइज़र बना सकते हैं। फेस को थोड़ा और कवरेज देने के लिए मैं यहाँ पे कंसीलर यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके फेस पे डार्क सर्कल्स है तो आप कलर करेक्टर यूज़ कर सकते हैं और वो एकदम भी ऑप्शनल है। तो यहाँ पे मैंने ब्राउन्जर के लिए एक स्टिक ब्राउन्जर लिया हुआ है जिसके साथ मैं अपने usual points of the face को कॉन्टोर करूँगी। उसके बाद हम लोग चलते हैं ब्लश पे। आज मैंने फ्लावर ब्यूटी का ये लिक्विड ब्लश यूज़ किया है जिसके साथ मैं अपना आई शेडो भी लगाऊंगी। अगर आपको लिक्विड ब्लश के साथ आई शेडो नहीं लगाना है तो आप अपना नेचुरल या नॉर्मल जो भी आई शेडो आप प्रेफर करते हो वही लगा सकते हो। आई शेडो हो जाने के बाद मैंने लॉरियल पेरिस का एक लिप टिंट लिया था जो बहुत ही अच्छा सा एक कलर दे रहा था मेरे लिपस्टिक को, जो मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। इसके बाद पूरे फेस को मैंने सेट किया है और उसके लिए मैंने यूज़ किया है maybelline का अल्टीमेट पाउडर फाउंडेशन, और आप चाहे तो कोई भी लूज पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। फिर चलते हैं मस्कारा पे। तो मस्कारा के लिए मैंने यूज़ किया है सब स्मैश बॉक्स का सुपर फैन मस्कारा और उसके साथ मैंने अपना आईब्रोज भी सेट किया। तो ये सब हो जाने के बाद यहाँ पे मैंने एक फेस मिस्ट अप्लाई किया है और फाइनली जो मेरा सबसे फेवरेट स्टेप है वो है हाइलाइटर। तो आप देख सकते हो कितना ग्लोई और ड्यूई सा लग रहा है मेरा फेस। मुझे बहुत अच्छा लगा। मुझे खुद नहीं पता था कि पाँच मिनट में इतना अच्छा मेकअप हो सकता है। लेकिन guys one tip that is, अगर आपको पाँच मिनट में मेकअप करना है तो स्किन केयर बहुत अच्छे से कीजिए और सारे प्रोडक्ट्स क्रीम प्रोडक्ट्स यूज़ कीजिए और फाइनली उसको पाउडर से सेट कीजिए। Till then take care, bye bye.